नमस्कार, पर्दाफाश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाली। आज बात करेंगे Pakistan की, क्योंकि Pakistan का असली चेहरा बाहर आ गया है। Pakistan भारत से कितनी नफरत करता है वो जग जाहिर हो गया है। क्यों हर पाकिस्तानी के मन में भारत को लेकर इतनी नफरत है, आज इसका राज सबके सामने आ गया। दरअसल हर पाकिस्तानी भारत और हिंदुओं से क्यों नफरत करता है, उससे पर्दा उठ गया है। वो इसलिए क्योंकि Pakistan बचपन से ही स्कूलों में बच्चों के नर्व और डेवलपिंग माइंड को ये पढ़ाता है कि भारत एक बहुत बुरा देश है, हिंदू बहुत गंदे होते हैं। यानी कि हिंदू और भारतीयों के खिलाफ बचपन से ही इन लोगों को ट्रेनिंग दी जाती है कि ये मुल्क गंदा है और इसके खिलाफ नफरत करो। नफरत कराने के लिए पाकिस्तानियों ने हद तो तब कर दी जब अपना ही इतिहास बना लिया। यानी हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस की किताबों में बच्चों को ये पढ़ाया जा रहा है कि भारत में मुस्लिमों का सरेआम कत्ल होता है, भारत मुस्लिम लोगों के लिए सेफ नहीं, और पार्टीशन से पहले भी मुस्लिमों पर अत्याचार किया गया क्योंकि हिंदुओं को अपना देश चाहिए था, इसलिए भारत और Pakistan का बंटवारा हुआ। जी हां, आपको एक एक चीज एक एक फैक्ट के साथ बताएंगे और करेंगे कंगाल Pakistan का भारत विरोधी और खासकर हिंदू विरोधी चेहरे का पर्दाफाश। तो चलिए शुरू करते हैं। Pakistan का जन्म का कारण भारतीय मुसलमानों की तरफ से हिंदू धर्म को नफरत के आधार पर Pakistan का जन्म हुआ। जो लोग हिंदू धर्म को नफरत करते थे, हिंदुओं से नफरत करते थे, हिंदुओं को काफिर मानते थे, उन लोगों ने इस्लामी निजाम की बात की। अब Pakistan देश का जन्म ही भारत के नफरत से हुआ। जो लोग Pakistan के जन्म से ही भारत को गालियां देना, हिंदुओं को गालियां देना, यही उनका काम हो, आतंकवाद को जिहाद यानी कि धर्म युद्ध बताना जिनका काम हो, वो पाकिस्तानी लोग भारत को नफरत नहीं करेंगे तो इसमें कौन सी नई बात। लेकिन पाकिस्तानी क्यों इतनी नफरत करते हैं, जबकि पार्टीशन यानी बंटवारा को तो काफी वक्त बीत चुका है। आने वाली जनरेशन या आज की जनरेशन क्यों आगे नहीं बढ़ना चाहती? दरअसल इसके पीछे एक वजह है जो अब जाकर इतने सालों में सामने आई है, और सामने आई है तो सबके सामने Pakistan का क्रूर झूठा चेहरा सामने आ गया। नफरत की आग में Pakistan इतना अंधा हो गया है कि अब उसको कुछ नहीं दिखाई देता, और अब तो बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ शुरू हो गया है। जी हाँ, Pakistan के स्कूलों में बच्चों को भारत और हिंदू विरोधी किताबें पढ़ाई जा रही हैं। बचपन से ही उनमें पड़ोसी देश और हिंदुओं के प्रति घृणा की भावना पैदा की जा रही है। इसके लिए सिलेबस और पुस्तकों में महात्मा गांधी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को गलत तरीके से दिखाया गया। इतिहास की किताब में मनगढ़ंत किस्से जोड़ दिए गए जो सच्चाई से काफी दूर है। Pakistan में क्लास आठवीं और क्लास नौवीं के बच्चों को पढ़ाया जा रहा है इतिहास की किताब नेशनल बुक फाउंडेशन द्वारा प्रकाशित की गई है। नेटवर्क 18 की रिपोर्ट के मुताबिक Pakistan में क्लास आठवीं के बच्चों को पढ़ाया जा रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पूरे भारत की नहीं बल्कि सिर्फ हिंदुओं की आवाज थी। किताब के अनुसार भारतीयों ने भारत के राष्ट्रवाद यानी हिंदू प्रधान के लिए कांग्रेस का गठन किया था। ये सभी भारतीयों की नहीं हिंदुओं की आवाज बनकर रह गई, इसलिए मुस्लिमों को ऑल इंडिया मुस्लिम लीग बनाने की आवश्यकता महसूस हुई। किताब में आगे महात्मा गांधी पर मुस्लिमों की उपेक्षा करने का आरोप लगाते हुए उन्हें एक हिंदू नेता के रूप में दिखाया गया। किताब के अनुसार गांधी और उनके युवा समर्थकों का झुकाव हिंदुओं की तरफ था। मुस्लिमों की अवहेलना की गई जिससे समाज में नफरत पैदा हुई। महात्मा गांधी ने किस तरह मुस्लिमों का पक्ष लिया वो किसी से छपा नहीं। खिलाफत आंदोलन इसका अच्छा उदाहरण है। किताब लिखता है कि गांधी और कांग्रेस को खिलाफत में कोई दिलचस्पी नहीं थी। स्वराज के एजेंडे के तहत कांग्रेसी इसमें शामिल हुए। किताब में कई बार जोर देकर यह लिखा गया कि मुस्लिम अपने अधिकारों की रक्षा के लिए हिंदुओं पर भरोसा नहीं कर सकते थे। किताब में 1911 में हुए बंगाल विभाजन को रद्द किए जाने का उदाहरण दिया गया। कांग्रेस ने भले ही एक राष्ट्र पार्टी होने का दावा किया, लेकिन विभाजन के नाम पर उसने हिंदू संगठन की तरह व्यवहार किया। किताब में इस बात पर जोर दिया गया है कि भारतीय मुस्लिम हमेशा मुस्लिम राष्ट्र के रूप में अलग होना चाहते थे। क्लास नौवीं के एक चैप्टर में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का जिक्र है। इस एक्ट में हिंदुओं के पक्ष में और मुस्लिमों के खिलाफ फैसले लेने का आरोप लगाया गया है। आरोप है कि एक्ट में विद्या मंदिर और वर्धा धर्म जैसे स्कीम के बारे में बताया गया कि मुस्लिमों को यह मंजूर नहीं था। किताब में पढ़ाया जा रहा है कि कांग्रेस ने उर्दू को हिंदी से बदलने के लिए कदम उठाए और वंदे मातरम को राष्ट्रगान के रूप में पेश करने की कोशिश की गई। किताब में वंदे मातरम को मुस्लिम विरोधी बताया गया है। अगर इतिहास के पन्ने खोल दिए जाए तो सारा दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। जो कंगाल Pakistan अपने बच्चों को पढ़ा रहा है वो सच से काफी दूर है। अपनी सहूलियत के हिसाब से कंगाली और भुखमरी की कगार पर आ चुके Pakistan ने इतिहास को ही मोड़ दिया। भारत एक मानवतावादी देश है और Pakistan का जन्म कट्टरता, हिंसा और बर्बर मानसिकता के फलस्वरूप हुआ। भारतीय संविधान लोकतंत्र, सभी धर्मों का सम्मान, मूलभूत मानवाधिकार और दलित, शोषित, आदिवासी, पिछड़े गए समाज के विकास का मार्ग प्रशस्त करता है। वहीं पाकिस्तानी लोकतंत्र कुख्यात गुप्तचर संस्था और सेना से बना आतंकवादी गठजोड़ वाला देश है, जिसका मुख्य एजेंडा भारत विरोधी लहर पैदा कर अपनी तानाशाही का राज करना है। Pakistan के ताजा घटनाक्रम से लगता है कि अब वहां की जनता इस अनैतिक गठजोड़ को समझ रही है और विरोध की कुछ हिम्मत दिखा रही है। जिस दिन इस अनैतिक गठजोड़ का अंत होगा, शायद उसी दिन से भारत और Pakistan के बीच की झूठी नफरत खत्म होनी शुरू हो जाएगी और भारत और Pakistan एक अच्छे पड़ोसी देश की तरह रहने लगेंगे। नेता हो या सामान्य लोग, भारत के खिलाफ नफरत Pakistan के लोगों के जिन में ही उत्पन्न कर दी गई है। वो लोग Pakistan के अस्तित्व और समृद्धि के लिए भारत को खतरा मानते हैं। इस तरह के डर को लोगों के मन में सुनियोजित तरीके से बिठाया गया है। Pakistan ने भारत के खिलाफ नफरत को सरकारी नीति का भाग बना लिया है। सरकार की तरफ से स्कूलों में भारत विरोधी सिलेबस पढ़ाया जाता है, वाद विवाद आयोजित होते हैं, फिल्में और डॉक्यूमेंट्री बनती है। सरकार की तरफ से मौलानाओं को भारत विरोधी उपदेश देने के लिए भुगतान किया जाता है। इतिहास और फैक्ट्स को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है। मीडिया की तरफ से दुष्प्रचार किया जाता है। भारत के घरेलू मुद्दों को मुस्लिम विरोधी या पाकिस्तानी विरोधी साबित करने की कोशिश की जाती है। इन सब का नतीजा ये होता है कि बच्चों में शुरू से ही भारत विरोधी मानसिकता उत्पन्न हो जाती है। यही बच्चे समाज का हिस्सा बनते हैं, क्रिकेट टीम का सदस्य बनते हैं और मैच में भारत के खिलाड़ियों से लड़ने का बहाना तलाशते हैं। यही बच्चे सेना का अंग बनते हैं और भारत में घुसपैठ करते हैं। इन्हीं बच्चों में से नेता और राजकीय बनते हैं जो घरेलू और विदेशी मंचों पर भारत के खिलाफ बयान देते हैं और परमाणु युद्ध की धमकी देते हैं। लेकिन बर्बाद Pakistan ने हमेशा से ही नफरत सीखी और सिखाई और आने वाली नस्ल को भी यही तालीम पास ऑन की जा रही है। वैसे जिस देश का जन्म ही नफरत से हुआ उसे दूसरे देशों के लिए प्यार कैसे एक्सपेक्ट किया जा सकता है। लेकिन अपने गुनाहों की सजा Pakistan को मिल रही है। Pakistan अब अपनी कुकर्मों की सजा भुगत रहा है, क्योंकि कंगाल Pakistan को न तो कोई लोन दे रहा है, न तो कोई एक भी भीख। लोग अनाज के लिए तरस रहे हैं, रोटी के लिए एक दूसरे को मारने के लिए तैयार है। शायद अगर प्यार के बीज बोने की कोशिश की होती Pakistan ने तो आज इतना हाल बेहाल नहीं होता। शायद अगर अपने भविष्य यानी देश के बच्चों को गलत एजुकेशन नहीं दी जाती तो आज हाल ये नहीं होता। पर्दाफाश में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।